Hello guys, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए सूरन की सब्जी की रेसिपी लेके आई हूँ। सूरन को हम जिमीकंद भी बोलते हैं और ये सब्जी बहुत ही टेस्टी बनती है, बहुत ही डिलीशियस लगती है, आप सबको भी ज़रूर पसंद आएगी। चलिए अपनी ये रेसिपी शेयर करने से पहले मैं इसकी जो जो सामग्री की ज़रूरत है वो बता देती हूँ। ये मैंने 250 ग्राम सूरन लिया है। ये मैंने दो बड़े टमाटर लिए हैं जिनको ही मैंने प्यूरी बना लिया है। ये मीडियम साइज़ की एक प्याज ली है जिसका पेस्ट बना लिया है। ये 100 ग्राम मूंगफली ली है। मूंगफली को आपको करना क्या है कि पहले कढ़ाई में इसको ड्राई रोस्ट करके फिर इसका पेस्ट बना लेना है। ये मैंने जीरा, लौंग और काली मिर्च, इलायची, हरी इलायची, देखिए ये हरी इलायची, इसको भी मैंने ड्राई रोस्ट करके इसका मैंने पाउडर बनाना है। हल्दी, गरम मसाला, जीरा, जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, नमक टेस्ट के अनुसार, दही, ये ऑयल है फ्राई करने के लिए। चलिए हम अपनी रेसिपी की आज। Hello guys, welcome to my channel. आज मैं सूरन की सब्जी की रेसिपी लेके आई हूँ। इसको सूरन भी बोलते हैं और जिमीकंद भी बोलते हैं। और इस रेसिपी को बनाने से पहले मैं उसकी सामग्री बता देती हूँ। ये मैंने 250 ग्राम सूरन लिया है, दो बड़े साइज़ के टमाटर जिनकी मैंने प्यूरी बना ली है, एक मीडियम साइज़ की प्याज, इसकी भी मैंने प्यूरी बना लिया है। ये मैंने 4-5 लौंग ली हैं, 6 से 7 काली मिर्च, थोड़ा सा एक टीस्पून जीरा जिसको मैंने ड्राई रोस्ट करके पाउडर बनाना है। ये मैंने 50 ग्राम मूंगफली ली है जिसको मैंने ड्राई रोस्ट करके पीस लिया है, पेस्ट बना लिया है। दही है, ये 50 ग्राम दही है। नमक स्वाद के अनुसार, लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर, जीरा, क्यूमिन सीड्स, गरम मसाला, टर्मरिक पाउडर। चलिए अपनी आज की रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें करना क्या है कि ये जो जिमीकंद है इसको हमें मैग्नेट करना है।
मैग्नेट करने के लिए हमें इसमें नींबू, पहले फ्रेंड्स मैंने इसकी ऊपर से जो गंदगी थी वो निकाल ली थी, जितना भी इसका छिलका था इसको पील आउट कर लिया है और इसको फिर अच्छे से वॉश किया है। फ्रेंड्स इस सब्जी को अगर जब आप काटते हैं तो ये इस बात का ज़रूर ध्यान दीजिएगा कि अपने हाथों में, जैसे अरबी होती है, अपने हाथों में आप ऑयल लगाते हैं उसके बाद ही आप काटते हैं, क्योंकि किसी किसी को ये थोड़ी सी इचिंग हो जाती है। तो इसी तरह से इसको भी काटने से पहले आपको हाथों में अपने मस्टर्ड ऑयल लगाना है, फिर उसके बाद इसको काटना है। उसके बाद हम इसको मैग्नेट करते हैं। इसमें हम थोड़ा सा नींबू डालेंगे मैग्नेशन के लिए, इसमें थोड़ा सा नमक जाएगा। इसको अच्छे से ऐसे मिक्स करेंगे और 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 15 मिनट के बाद इसको हम मैग्नेशन को साफ कर देंगे। इस तरह से हमने हमारे 15 मिनट हो गए हैं। तो हमने एक कपड़ा लेना है, कोई भी आप किचन टॉवल यूज़ कर सकते हैं। इसको अच्छे से जो भी इसका इसमें, क्योंकि अगर जैसे हम इसमें नींबू और सॉल्ट का मैग्नेशन करते हैं तो ये अपना पानी छोड़ देता है, तो उसको हमें अच्छे से पोंछना है, इसको बिल्कुल ड्राई करना है। अभी देखिए ये बिल्कुल ड्राई हो गया है। अब इसको हमें छोटे छोटे पीसेस में कट करना है। चलिए इसको कट कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमें इसको कट करना है, ऐसे छोटे छोटे पीसेस में। अभी हम इनको फ्राई करना है, तो हम अपना गैस स्टार्ट करते हैं। गैस पे कढ़ाई रखते हैं, गैस ऑन करते हैं। अभी मैंने गैस स्टार्ट कर दिया है, उसके ऊपर कढ़ाई रख दी है और इसमें 2 बड़े चम्मच ऑयल डाल दिया है। मैं मस्टर्ड ऑयल का यूज़ करती हूँ, आप ऑलिव ऑयल या फिर किसी भी ऑयल जो भी आप पसंद करते हैं उसी वही कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं। मैं मोस्टली मस्टर्ड ऑयल या फिर ऑलिव ऑयल ही यूज़ करती हूँ। चलिए अभी ऑयल गर्म हो रहा है। अभी हमारा ऑयल गर्म हो गया है, हम इसमें अपने ये पीसेस फ्राई कर लेते हैं। अब इनको जब तक फ्राई करना है जब तक कि ये ब्राउन कलर के होते हैं, ब्राउन कलर होते ही इनको निकाल लेना है। देखिए फ्रेंड्स, हमारे सूरन के पीसेस ब्राउन होने लगे हैं। अभी हम इनको ऑयल से निकाल लेते हैं।
देखिए इस तरह से हमारे सारे पीसेस ये फ्राई हो गए हैं। अभी हम ग्रेवी की तैयारी करते हैं। चलिए अपनी ग्रेवी स्टार्ट करते हैं। तो हम जिस ऑयल में हमने ये पीसेस फ्राई किए हैं हम उसी ऑयल को यूज़ करेंगे। अभी इसमें हम जीरा डालेंगे। 1 टीस्पून हमने जीरा डाला है। अभी हमारा जीरा भुन गया है तो इसमें हम प्याज का पेस्ट डालेंगे। प्याज को हम तब तक भूनेंगे जब तक कि वो अपना ऑयल छोड़ना स्टार्ट ना कर दे, वो अच्छे से पक जाए, तब तक हमें इसको भूनना है। देखिए फ्रेंड्स, हमारी प्याज अच्छे से भुन गई है। अब इसमें हम नेक्स्ट स्टेप बढ़ते हैं। अब इसमें हम टमाटर की प्योरे डालेंगे। हमें टमाटर भी अच्छे से भुनना है। अभी हमारा टमाटर भी अच्छे से पक गया है। अभी अब हम इसमें स्पाइसेस डालते हैं। 1 टीस्पून हल्दी, 1 टीस्पून जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, और आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। गरम मसाला हम आधा चम्मच डालेंगे, क्योंकि जो हमने घर में बनाया है ये लौंग, काली मिर्च और जीरा, इलायची का जो पाउडर बनाया है इसको भी डालना है, इसलिए गरम मसाला सिर्फ आधा चम्मच ही जाएगा। अब इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अभी जो हमने पाउडर बनाया था उसको डालेंगे।
इस जो मैंने ये घर पे ही ये जो मसाला बनाया है, इसका टेस्ट इस सब्जी को कुछ अलग ही स्वाद देता है, बहुत ही डिफरेंट देता है, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो आप भी ज़रूर इसको अपने घर में बनाइएगा। अभी इसमें हम मूंगफली का पेस्ट डालते हैं। इसको अच्छे से भूनना है। अभी हमारी मूंगफली भी अच्छे से भुन गई है। इसमें हम अब सॉल्ट डालेंगे अकॉर्डिंग टू टेस्ट। आप कम ज़्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें सॉल्ट ऐड कर सकते हैं। अब इसमें दही डालूंगी मैं। दही को मैंने अच्छे से फेंट लिया है। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए इस तरीके से दही को आपको अच्छे से फेंटना है, जिससे कि इसमें कोई भी लम्स ना रहे, जो हमारी ग्रेवी में छोटे छोटे पार्टिकल्स में ना नजर आए। तो ये मैंने इसमें अब इसको भी हम चलाएंगे, क्योंकि जो दही होती है वो गर्म होने से उसका फटने का डर रहता है, तो इसलिए हम इसको कंटिन्यू चलाते रहेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अभी हमारी दही भी अच्छे से पक गई है। तो अब हम इसमें अपने फ्राई किए हुए पीसेस डालते हैं, एक स्टर देते हैं। अभी हमारी ग्रेवी ये थोड़ा थिक है, तो इसमें हम थोड़ा पानी ऐड कर लेते हैं। आप इस ग्रेवी को अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, अगर आप थिक खाना चाहते हैं तो आप थिक बना सकते हैं, थोड़ा सा आप थिन खाना चाहते हैं तो थिन खा सकते हैं, लेकिन मैं कहूँगी कि इस कंसिस्टेंसी में ही ये आपकी सब्जी बहुत ही अच्छी लगेगी।
अभी हमें फ्रेंड्स इसको प्रेशर कुकर में ट्रांसफ़र करना है, क्योंकि जो ये पीसीज है ये सिर्फ फ्राई हुए हैं, ये बॉयल नहीं हुए हैं, अच्छे से पके नहीं हैं, तो इसलिए हम इसको, क्योंकि कढ़ाई में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है इसको बनने के लिए, तो इसलिए हम इसको अभी कुकर में ट्रांसफ़र करते हैं और इसमें सिर्फ 2 ही विसल लगाएंगे और हमारी सब्जी रेडी हो जाएगी। चलिए हम इसको कुकर में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको अभी कुकर में ट्रांसफ़र कर लिया है। अभी मैं इसको सिर्फ 2 विसल लगाती हूँ, ढक्कन बंद करके इसको सिर्फ 2 विसल लगाना है, फिर हमारी सब्जी रेडी है। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से ये हमारी आज की सब्जी बन गई है। चलिए मैं इसको बाउल में निकाल लेती हूँ, फिर आपसे वो दिखाती हूँ।
देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मेरी ये आज की बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस रेसिपी तैयार हो गई है। तो आप भी अपने घर में ज़रूर बनाइएगा और मैं आपके लिए आगे काफ़ी सारी रेसिपी लेके आऊँगी बहुत ही सिंपल वे में, जो इजीली कोई भी इन टेस्टी रेसिपीज़ को अपने घर में बना सकता है। तो ठीक है, फिर यहीं अपनी इस वीडियो को एंड करते हैं। Thanks for watching this video. Okay, bye bye.